नमस्कार, कशिश न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। bihar में पंचायत चुनावों का दौर जारी है। जी हां, चरणबद्ध तरीके से पंचायत चुनाव हो रहे हैं और इसमें कई सारे चौंकाऊ परिणाम आ रहे हैं। जी हां, तो आज हम एक बड़े चौंकाऊ परिणाम के बारे में बता रहे हैं आपको। दो ऐसे परिणाम आए हैं जो चौंकाऊ हैं। जी हां, एक विधायक के भाई चुनाव हार गए तो दूसरी तरफ एक विधायक की पत्नी चुनाव हार गई है। जी हाँ, आपको खबर बताते हैं, पूरी खबर बताते हैं और पीछे बैकग्राउंड में ये भी बताएंगे कि किसने किसने अब तक चुनाव हारे हैं, किस दिग्गज नेताओं के पत्नी, भाई या रिश्तेदारों ने चुनाव में हार जो उन्हें का सामना करना पड़ा है। तो ये हम आपको बता रहे हैं। तो अभी जो बड़ी खबर आ रही है हमारे पास गोपालगंज से। गोपालगंज में काउंटिंग चल रही थी और काउंटिंग के दौरान जो एक चौंकाऊ नतीजा सामने आया है। जी हाँ, गोपालगंज के जेडीयू विधायक, दबंग विधायक pappu pandey, उनके भाई भतीजा चुनाव हार गए हैं। जी हाँ, आपको पूरी खबर बताते हैं कि जदयू के दबंग pappu pandey के भतीजे हैं मुकेश पांडे, जेल में बंद हैं और इनके ऊपर ट्रिपल मर्डर केस का भी आरोप है। तो ट्रिपल मर्डर केस में ये बंद है, चुनाव ए, चु, ए, जेल के अंदर से इन्होंने चुनाव लड़ा था, लेकिन इन्हें चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है। और हराने वाला कौन है ये भी आपको बताएं। हराने वाला जो जेपी यादव, जिनके जिसके ट्रिपल मर्डर, जिसके जेपी यादव और उनके परिवार वालों पर जो ट्रिपल मर्डर का जिस पर आरोप लगा था, उस परिवार की जिसकी हत्या हुई थी उसकी भाभी ने चुनाव जीता है। और माधुरी देवी हैं जो जेपी यादव की भाभी, उन्होंने 904 वोटों से दबंग pappu pandey के भतीजे को शिकस्त दी है। तो ये एक चौंकाऊ परिणाम सामने आया है गोपालगंज से। उसके अलावा आगे बढ़ते हैं फिर और आपको बताएं, भोजपुर से भी एक नतीजा जो सामने आया है वो आपको बताना जरूरी है। दरअसल भोजपुर के चारपोखरी ब्लॉक से विधायक मनोज मंजिल की पत्नी शीला देवी चुनाव हार गई हैं। ये भी जिला परिषद का चुनाव लड़ रही थी और जिला परिषद के चुनाव में उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा है। मनोज मंजिल, आपको बताएं कि ये माले के विधायक हैं और काफ़ी चर्चित भी रहे हैं और ये अक्सर लोगों के बीच रहे हैं, लेकिन इनकी पत्नी को जिला परिषद के चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है। तो हम आपको तमाम वो नतीजे बता रहे हैं जो रोचक हैं और कहीं ना कहीं जो दिग्गजों के रिश्तेदारों को हार का सामना करना पड़ा है चुनाव में, जो पंचायत का जो त्रिस्तरीय चुनाव हो रहा है उसमें। और ये परिणाम कहीं ना कहीं, ये जो नतीजे कहीं ना कहीं बता रहे हैं कि किस तरह से लोग वहाँ पर स्थानीय मुद्दों को देखते हैं, वहाँ पर काम हुआ कि नहीं ये देख रहे हैं और ये आकलन कर रहे हैं, न कि वो विधायक का भाई है, भतीजा है या पत्नी है, ये कोई नहीं देख रहा है। थोड़ा पीछे चलते हैं और बताते हैं आपको जो और भी सारे नतीजे आए थे पिछले दिनों, पिछले चरण में, वो भी आपको जल्दी जल्दी में बता देते हैं।
ढाका जो मोतिहारी जिले में पड़ता है, वहां पर जो विधायक हैं ढाका के पवन जायसवाल, उनकी भाभी व जिला परिषद अध्यक्ष प्रियंका जायसवाल की जेठानी गायत्री जायसवाल जो तीन बार से मुखिया पद पर विराजमान थी, लेकिन वो चुनाव हार गई। आपको जल्दी जल्दी में वो नतीजे बता रहे हैं जो जानना जरूरी है। वही आपको बताएं जो एमएलसी हैं डॉक्टर खालिद अरवन के छोटे भाई की पत्नी अजीजा असगरी, पहली बार किस्मत आजमा आजमाया था उन्होंने, लेकिन वो भी चुनाव हार गई। ये नतीजे आपको बता रहे हैं जो जो विधायकों या फिर विधान पार्षदों के भाई भतीजे या फिर लोग जो रिश्तेदार उतरे हैं मैदान में, उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा है। तो आपको बताएं, एक और इसी तरह का मामला पिछले दिन भी आया था, जिसमें bihar के राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय के बड़े भाई भरत राय मुजफ्फरपुर जिला के बोचहा प्रखंड के गराहा पंचायत से मुखिया का चुनाव महज छिहत्तर मतों से हार गए थे। तो ये तमाम वो हम आपको नतीजे बता रहे हैं जो जानना जरूरी है। दरअसल विधायक, मंत्री, एमएलसी जो तमाम उनके रिश्तेदार हैं वो चुनाव मैदान में ढेर रहे हैं। अभी और भी नतीजे बाकी हैं, अभी हम आपको और भी बातें बता रहे हैं। बोचहा के विधायक हैं मुसाफिर पासवान की बहू भी जिला परिषद के सदस्य पद का चुनाव हार गई हैं। तो ये तमाम नतीजे हम आपको बता रहे हैं जो पंचायत चुनावों से निकलकर सामने आए हैं। कई चरणों की बात बता रहे हैं, पर अभी ताज़ा चरण में हमने आपको बताया जो दबंग विधायक हैं pappu pandey के भतीजा जो है मुकेश पांडे, वो चुनाव हार गए हैं। वही भोजपुर से जो मनोज मंजिल है, माले के विधायक हैं, उनकी पत्नी जिला परिषद का चुनाव हार गई हैं। और आगे बढ़े और भी बताएं आपको कि कौन से जो नतीजे आए थे चौंकाऊ। आपको याद होगा पहले चरण में एक नतीजा आया था, पंचायती राज मंत्री जो हैं सम्राट चौधरी, उनकी भाभी भी चुनाव हार गई थी तारापुर से, मुखिया का चुनाव था। उसके अलावा एक और नतीजा बता दें आपको, जो डिप्टी सीएम है रेणु देवी, उनके भाई ने भी किस्मत आजमाई थी जिला परिषद के चुनाव में, लेकिन वो भी चुनाव हार गए थे। तो ये नतीजे बता रहे हैं कि लोग चेहरे के बजाय स्थानीय मुद्दों पर ज़्यादा देख रहे हैं, ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं कि उनका काम हुआ या नहीं। इसमें विधायक की पत्नी हो या विधायक के भाई हो या विधायक के कोई रिश्तेदार हो या सांसद के हों, लोग ये नहीं देख रहे हैं। तो इस बार कुछ नया ही ट्रेंड देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ आपको बताएं कि इस बार खूब नए चेहरे भी सामने आ रहे हैं। तो पंचायत चुनाव से जुड़ी हम आपको जो महत्वपूर्ण बातें थे वो बता रहे थे। बने रहिए KASHISH NEWS के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।